जितने भी फंदे डालने हो ना, पचास डालने हो, सौ डालने हो, आप उतने ही डालिएगा जितने आपको project के लिए चाहिए, ना घटेंगे ना बढ़ेंगे। ये हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel CLYDKNITS। आज हम बनाना सीखेंगे double Border और ये बहुत ही आसान double Border है। इसके लिए मुझे रिक्वेस्ट आई थी कि बनाना सिखा दें। मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा आसान double Border हो सकता है। मतलब कि आपको कोई भी यहाँ से धागा खींचने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि हम जो दूसरा double Border बनाते हैं उसमें हम बाइंड ऑफ वाले धागे खोल, कास्ट ऑन वाले धागे खोलते हैं ना, वो करने की ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही आसान है, बस आपने फंदे डालने हैं सिलाई पे और सीधा सीधा बुनते जाना है। ये देखें कितना प्यारा और फ्लफी सा double Border है। इससे आप देखें नीचे से बॉर्डर बना लें, ऊपर स्वेटर शुरू कर दें, और बाजू बनाने हैं तो नीचे से double Border बनाएं, ऊपर बॉर्डर बॉर्डर शुरू कर दें। और उसके अलावा आप गले पे भी अगर बॉर्डर बनाना चाहें ना, कॉलर के लिए भी बॉर्डर बना के इस तरह से उधर सी दें। देखिए कितना प्यारा नीट नीट और बहुत ही आसान। मैं बहुत ही आसान तरीके से सिखाऊंगी ताकि बिगनर्स भी इसको फॉलो कर सकें। अभी हम इसको बनाना शुरू करेंगे, बट उससे पहले आप वीडियो को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको सारे वीडियोस रिसीव हो जाया करें। यहाँ पे देखें आप ये स्ट्रेट निडल्स भी यूज़ कर सकती हैं, one pointed. You can use this needle too and you can use D P Ns too. I am just using D P Ns to demonstrate. मैं जो डी पी एन्स है ना, ये डबल पॉइंटेड needle सिर्फ सिखाने के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि ये छोटी होती है, हैंडल करना ईजी होता है। आप ये वाली सिलाइयाँ आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी भी नंबर की सिलाइयाँ इस्तेमाल करें, किसी भी साइज़ की ऊन इस्तेमाल करें, जिस तरीके को फॉलो कर लें जो भी अभी आपको सिखाऊंगी। You can use any size of needle and yarn, just follow method pattern. सबसे पहले हम यहाँ पे स्लिप not बनाएंगे। बहुत ही आसान तरीका बता रही हूँ आपको, बिगनर्स फॉलो कर सकते हैं। ये देखें आराम से सब्र के साथ देखें, ये देखिए स्लिप not बना लिया। स्लिप not या किसी भी तरीके से इधर पहला लूप डाल लें, लूप डाल लिया, ठीक है। अब इसका जो कास्ट ऑन है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। ये देखिए पकड़ेंगे उसी तरह से जिस तरह से मैं फंदे डालती हूँ, यूं करके पकड़ेंगे इसी तरह से ही, सही पकड़ेंगे इसी तरह से ही। पर आप, आपने क्या करना है, स्टेप वन, needle इस तरफ से जाएगी और ये जो धागा है ना इसको हम यूं लेकर आएंगे। ये हमारा बन गया, ये एक फंदा है, ये दूसरा, ठीक है ना, ये बन गया स्टेप वन। Now step to, दूसरा स्टेप हमारा, पहले हम नीचे से गए थे ना, अब हम ऊपर से, ये देखिए ये इस तरह से लेकर आएंगे इसको और ये इस तरह से घुमा के और यूं करेंगे। Don't worry, मैं आपको और भी दफ़ा, कई दफ़ा ये स्टेप करके दिखाऊंगी ताकि ताकि आपको आसानी हो। यही मेन इसका रीज़न है जिसकी वजह से आपको कोई भी बाइंड ऑफ खोलने, कास्ट ऑन खोलने की ज़रूरत नहीं है नीचे से धागा निकालने की। बहुत ही प्यारा double Border बनेगा और बहुत ही आसान। Step one again repeat these two steps, यही आप करते जाएंगे। पहले अब needle नीचे जाएगी, ये देखें स्टेप वन, इस तरह से, इस तरह से धागा लेकर आएंगे। अब स्टेप टू, दूसरा स्टेप हमारा ऊपर से यूं, ये इस तरह से। अगेन स्टेप वन, फिर से स्टेप वन, ये इस तरह से needle नीचे से जा रही है और इस धागे को यूं लेकर आ रहे हैं हम। ये हमारा बन गया एक लूप। अब स्टेप टू, ये देखें needle ऊपर से जा रही है, इस धागे को यूं लेकर आएगी और इस तरह से हम इसको घुमाएंगे। एक दफ़ा प्रैक्टिस कर ली ना, फिर तो आप आंखें बंद करके भी कर सकते हैं। स्टेप वन, ये इस तरह से लेकर आएंगे। स्टेप टू, ये इस तरह से लेकर जाएंगे। स्टेप वन, पहला स्टेप ये है हमारा और दूसरा स्टेप ऊपर से यूं करके। ठीक, पहला स्टेप यूं है, नीचे से लेकर आ रहे हैं, दूसरा स्टेप यूं ऊपर से लेके जा रहे हैं। फिर से एक दफ़ा ये देखें, स्टेप वन, स्टेप टू। अब स्टेप टू कर लेने के बाद आपने ख़त्म स्टेप टू पे ही करना है। देखें step one, step two, again बताऊं, स्टेप वन ये देखें पहला स्टेप है, इस तरफ से नीचे से ला रहे हैं। दूसरा स्टेप देखें ऊपर से लेके जा रहे हैं और यूं कर रहे हैं, घुमा रहे हैं। तो दूसरे स्टेप पे आपने ख़त्म करनी है। लूप डाला, step one, step two, step one, step two, keep repeating these two step for the stitches you want. जितने भी फंदे आपको आपके project के लिए चाहिए, इसमें ना डबल होगा ना माइनस होगा, फंदे उतने ही रहेंगे जितने आपको चाहिए। तो अब आखिर में क्या करेंगे हम, last loop the normal way, जैसे हम फंदा डालते हैं ना, आखिरी जो इसका फंदा होगा ना उसी तरह डालेंगे। जिस तरह मैं आपको फंदे हर project में डाल के दिखाती हूँ। ये इधर से जाएंगे और ये धागा इस लूप में से लेके आएंगे और इसको छोड़ देंगे। या अगर आपको किसी भी तरीके से फंदे डालने आते हो ना तो आखिरी फंदा उस तरह से डाल लें। बहरहाल यहाँ पे हमने फंदे डाल लिए हैं। आफ्टर कास्टिंग ऑन स्टिचेस, फंदे डाल लेने के बाद इस तरीके से जो मैंने आपको सिखाया है, रो वन हमारी पहली सिलाई और वही सिलाई होगी जो आपने रिपीट करते जानी है। Row one and the only row, you will keep repeating this. Focus, गौर से देखिएगा, ठीक है। इनके बताती हूँ, कितने भी फंदे डालने हो ना, पचास डालने हो, सौ डालने हो, आप उतने ही डालिएगा जितने आपको project के लिए चाहिए, ना घटेंगे ना बढ़ेंगे। ये देखिए दो चार छः आठ दस बारह चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस। Twenty six stitches to demonstrate you, मतलब कि मैंने छब्बीस फंदे डाले सिखाने के लिए। आप जितने चाहे project के लिए डाल लें, ना घटेंगे ना बढ़ेंगे। Again I am telling you, बहुत आसान, बहुत आसान पैटर्न है। अब हम क्या करेंगे, देखें ये पहला फंदा, ये देखें पहला फंदा बम्प निकला हुआ है, मतलब ये उल्टा मिला हुआ है हमें। तो हम क्या करेंगे, इसको पर्ल वाइज स्लिप करेंगे। Slip the first loop, purl wise, purl wise इसको स्लिप करेंगे। अब क्या करेंगे, धागा जो है हम पीछे ले जाएंगे, पीछे yarn back, now knit this stitch through back loop. ये वाला जो फंदा है ना, देखें आपको इस तरह से दिखेगा, ये इस तरह से आपको दिखेगा। आप अपने डाल देंगे ना आपको पता चल जाएगा, इस तरह से दिखेगा। उसको आपने यूं करके सीधा बुनना है, निट मतलब सीधा फंदा। मैं पूरी सिलाई बुन के बताऊंगी, कोई चीज़ स्किप नहीं करूंगी, आप फोकस करें और मेरे साथ प्रैक्टिस करें। धागा आगे, यार्न फ्रंट, स्लिप, ये इस तरह से जो फंदा दिखेगा उसको स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे, यार्न बैक और निट this stitch. ये देखें इस तरह से दिखेगा फंदा, उसको सीधा बुनेंगे ये पीछे वाले लूप से, सही। ये देखें फिर से धागा आगे, just repeat this, just repeat this, slip one, yarn back, knit one through back loop. ये देखें इस तरह से सीधा फंदा इस तरह से बुनते हैं ना, इसको आपने इस तरह से बुनना है, आसानी भी होगी। ये देखें सीधा बुन लिया। अब रिपीट अगेन, फिर से रिपीट करें, धागा आगे, यार्न फ्रंट, ये इस तरह से दिखेगा आपको फंदा, उसको आपने स्लिप करना है। फिर धागा पीछे, yarn back, knit this one, इसको आपने सीधा बुनना है। फिर धागा आगे, purl wise slip this one. Purl wise मतलब ये इस तरह से जैसे मैंने needle डाली है, मैं बताती हूँ आपको। अब knit this stitch, you will keep doing this on all stitches. Yarn front, slip one purl wise like this, yarn back, knit one through back loop. ये इस तरह से पीछे बैक लूप मतलब इस तरह से जैसे मैंने अपनी अभी फंदा बुना, धागा आगे करके ये इस तरह से दिखेगा आपको फंदा, उसको आपने इस तरह से स्लिप करना है। धागा पीछे, इस फंदे को आपने, ये है बैक लूप, ये फ्रंट लूप इस तरफ से, ये इस तरफ से बैक लूप है, ठीक है। फिर से सारे फंदों पे सब्र के साथ देखें, क्योंकि फिर मुझे सवाल आते हैं कि आपने किस तरह से किया। बिल्कुल ये देखिए पर्ल वाइज, ये पर्ल वाइज, अगर निट वाइज होता तो यूं होता, ये पर्ल वाइज है। पर्ल वाइज इसको स्लिप करेंगे, यार्न बैक और निट this stitch, इस फंदे को सीधा बुन लें, इसको स्लिप करें, धागा पीछे, इसको सीधा बुनें, धागा आगे, इसको स्लिप करें, धागा पीछे, इसको सीधा बुनें।
धागा आगे इसको स्लिप करें, धागा पीछे इसको सीधा बुनें, धागा आगे इसको स्लिप करें, धागा पीछे इसको सीधा बुनें। Yarn front, slip this, yarn back, knit this through back loop. ठीक है, now keep repeating this for your desired length for your project, for your border. I am going to repeat few more times to help beginner. यही एक सिलाई आपने देखें रिपीट करते जानी है, जितनी भी आपको बॉर्डर की लेंथ चाहिए, दो इंच चाहिए, चार इंच चाहिए, पाँच इंच चाहिए, जितनी आपकी मर्जी हो। मैं आपको कुछ और दफ़ा रिपीट करके दिखाऊंगी ताकि बिगिनर्स की हेल्प हो। देखिए कितना प्यारा से अभी से शेप दिख रहा है आपको, पर अभी सब्र करें, अभी मैं आपको और कुछ दफ़ा बताऊंगी ताकि आपकी हेल्प हो। ये देखें, ये बम्पी जैसा आपको अभी दिख रहा है, ये देखें इसको, ये पर्ल वाइज, ये पर्ल है, उल्टा पर्ल मतलब उल्टा फंदा, निट मतलब सीधा। ये देखिए इसको स्लिप किया, अब ये धागा जो है हम पीछे लेकर जाएंगे। ये देखें, slip one purl wise, yarn back, now knit this stitch through back loop. अब इधर से आप क्या कर सकते हैं, जो हमने अभी रो बुनी ना उसके बाद अगर आप यहाँ से भी बुनना चाहें तो आपकी मर्जी है, लेकिन पीछे से बुनेंगे ना ये थ्रू बैक लूप तो उससे बहुत ही खूबसूरत शेप आएगा। मैंने ये दो जो है वो बैक लूप से बुने हैं, ये फ्रंट से, मैं आपको डिफरेंस दिखाऊंगी अभी, ओके। पर आप ये फोकस कर लें, row one, row two same as row one, knit one, ठीक है, through back loop, yarn front, धागा आके, कीप रिपीटिंग दिस, धागा आगे एक स्लिप किया, धागा पीछे एक सीधा बुना पीछे वाले लूप से, ये इस तरह से। फिर से धागा आगे एक स्लिप किया, धागा पीछे, ये देखें यहां से, ये देखें इस तरह से, yarn front, slip one, yarn back, knit one through back loop. Keep repeating this on all stitches, same as row one, but I am showing you, okay, again through back loop. इसी तरह से इसको सब्सक्राइब कर दिया करें, बेल आइकन दबा दिया करें ताकि आपको वीडियोस रिसीव हो जाए, और लाइक ज़रूर किया करें इन कमेंट। ये देखिए, yarn front, slip one, yarn back, knit one through back loop. आइए ये देखिए अभी से शेप आ गया है इसका। अब मैं आपको बताऊं, जो मैं कह रही थी कि मैंने जो फ्रंट लूप से और बैक लूप से बनाया है, ये देखें ये मैंने बैक लूप से बनाया हुआ है, इसका ये लुक आया है इस पर, ये भी बैक लूप से, ये भी बैक लूप से आपको सिखाया है, और जो ये वाला है वो मैंने फ्रंट लूप से बनाया है। बना ये भी double Border है, ये देखें बना ये भी double Border है, बस थोड़ा सा ही फ़र्क। फ्रंट लूप पे मतलब जैसा है मैंने अभी आपको सिखाया ना, थ्रू बैक लूप, पीछे से मैं जैसे कि सीधा फंदा बुन रही थी, अगर आप आगे से बुनेंगे सीधा फंदा तो इस तरह से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बहुत प्यारा बॉर्डर है। Just keep repeating this row one for your desired length for your border and must share the pictures on my CLYDKNITS page on Instagram. Instagram पे मेरा पेज है CLYDKNITS के नाम से, वहाँ पे अगर आप शेयर करना चाहें तो ज़रूर शेयर करें। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।